इस तरह के वाटर व्हील विदेशों में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। गांव में बिजली पहुंचाने के लिए Hydro Power Waathal Wheel का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें कई तरह के Hydro Power Waathal Wheel होते हैं। अभी आप जिसे देख रहे हैं इसे अंडरशूट वाटर व्हील कहते हैं। इससे नदी की ऊपरी सतह पर सेट किया जाता है। जब भी कभी बाढ़ जैसी समस्या बन जाती है तब इसे आसानी से हटा लिया जाता है। इसे कम खर्च में भी लगवा सकते हैं। इसे ऑपरेट करने के लिए ज़्यादा लोगों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। पहाड़ों के बीच जो गाँव होते हैं जहाँ इलेक्ट्रिसिटी पहुँचाना बहुत मुश्किल होता है, वहाँ इस तरह के Hydro Power Waathal Wheel का इस्तेमाल किया जाता है गाँव वालों को बिजली की ज़रूरत को पूरा करने के लिए। यह दुनिया का पहला भाप से चलने वाला Steam Shovel जो कि आज विदेशों में कई जगहों पर इस्तेमाल किया जाता है। उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में बनाया गया था, जिसका वजन दस हज़ार टन और लंबाई था 200 फीट से अधिक था। फिर बाद में 1930 में इस डीजल से चलने वाला इंजन बनाया गया, जो कि आज जो 1945 में कुछ इस तरह का लुक दिखाया गया था जेसीबी का, और आज के डेट में हमारे जेसीबी कुछ ऐसा दिखता है। अब पता नहीं आगे कैसा दिखेगा। क्या आप जानते हैं सबमरीन पानी के नीचे और ऊपर कैसे आता है? ठीक है, तो चलिए आज जानते हैं। देखिए, सबमरीन को जब दो भागों में काटते हैं तब सबमरीन कुछ ऐसा दिखाई देता है। इस वाले हिस्से में जब जो पूरी तरह से एयर भरा हुआ होता है, अब हम क्या करेंगे, इसमें की जो एयर है उसे बाहर निकाल देंगे, जिससे पानी बढ़ जाएगा। चलिए निकालते हैं। इसमें हवा को बाहर निकालने के लिए सबसे पहले नीचे और ऊपर के वॉल्व को खोल देंगे, जिससे क्या हुआ कि नीचे की जो पानी है वो अंदर आएगा और अंदर में जो एयर है वो बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो ऊपरी ए वॉल्व से ये बाहर निकल जाएगा एयर और निचली वॉल्व से पानी अंदर आएगा। ठीक है, इससे क्या होगा, सबमरीन नीचे जाएगा। जैसे ही अंदर जाएगा तो अंदर और बाहर का जो प्रेशर है वो एक बराबर आने के बाद निश्चित गहराई पर सबमरीन जाकर रुक जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब चलिए बता दूं सबमरीन ऊपर कैसे आएगी। सबसे पहले पंप की सहायता से पानी को बाहर फेंका जाएगा और नीचे की वॉल्व को खोल दिया जाएगा पानी को बाहर निकालने के लिए, और ऊपर के वॉल्व को खोल दिया जाएगा एयर को अंदर डालने के लिए। जैसे ही एयर पानी पर फोर्स लगाएगा तो पानी बाहर निकल जाएगा और सबमरीन ऊपर चली जाएगी। इस तरह सबमरीन ऊपर और नीचे आती है। उम्मीद करता हूँ आपको ये पसंद आया होगा। दोस्तों, हमारे पास जो इंटरनेट की सुविधा मिलती है वो आपके आसपास टावर से मिलती है। हमारे आसपास ऑप्टिकल फाइबर बिछाई हुई होती है जिससे हमारा इंटरनेट चलता है। लेकिन यह जो टेक्नोलॉजी ये किसी ऑप्टिकल फाइबर पे नहीं बल्कि लेजर लाइट के थ्रू डेटा का ट्रांसफ़र करती है। यह वर्ल्ड का पहला लीफी लेजर 5G internet है जिसे कम खर्च में किसी भी माउंटेन जहां पर ऑप्टिकल फाइबर केबल नहीं बिछाया जा सकता। इस तरह की टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा उपयोगी साबित होगा। बेसिकली लाइट के थ्रू डेटा का ट्रांसफ़र हो रहा है, इसलिए इसे लीफी लेजर 5G internet नाम दिया गया है। लद्दाख में इसकी टेस्टिंग हुई है और वहीं पर इसे सेट किया गया है। काफ़ी कमाल की टेक्नोलॉजी, लेजर लाइट के थ्रू आपका इंटरनेट चलेगा। वहाँ के लोग इंटरनेट का काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल कर पा रहे हैं। मैंने इनका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां जाके वीडियो देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी वीडियो है।
दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया का जो पहला सैटेलाइट था, first artificial earth satellite Sputnik, उसे 4 अक्टूबर उन्नीस को लॉन्च किया गया था, जिसे बैटरी से चलाया गया था। जी हाँ दोस्तों, जो वर्ल्ड का पहला सैटेलाइट था उसे बैटरी से चलाया गया था, सोलर पैनल से नहीं। आज के सैटेलाइट में सोलर पैनल लगाए जाते हैं जिसे उसे रोशनी से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर सके, पावर दे सके अपने बाकी पार्ट्स को, लेकिन नहीं, लेकिन जो पहला सैटेलाइट था वर्ल्ड का उसे बैटरी से चलाया गया था, जो कि इक्कीस दिन में निपट गया था। Vega was the first solar electric power satellite जिसे लॉन्च किया गया था 17 मार्च उन्नीस को कैप कैनवल फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया था, जो वर्ल्ड का चौथा आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, जो कि सोलर electric power satellite था, लेकिन किसी कारणवश उन्नीस में यह गायब हो गया। हो सकता है किसी मीटियोर से टकरा कर यह नष्ट हो गया हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इतनी मेहनत लगता है एक वीडियो बनाने में दोस्तों।